में भी आपके लिए एक फायदेमंद फल है। अगर आप भी इसके फायदों से अनजान हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखें। नमस्कार, कर्मा आयुर्वेदा के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आप हमारे चैनल पर किडनी रोग और इसके आयुर्वेदिक उपचार से जुड़ी सभी तरह की जानकारी आसानी से पा सकते हैं। हम हमेशा आपके लिए आपके खान पान से जुड़ी ज़रूरी जानकारी लेकर आते हैं। आपको बताते हैं कि किडनी की बीमारी में आपको किन फलों और सब्जियों का सेवन करना चाहिए और किन चीज़ों के सेवन से परहेज करना चाहिए। आज हम बात करेंगे cranberries की। cranberries सबसे आकर्षक फलों में से एक है, लेकिन बहुत कम लोग ये जानते हैं कि किडनी की बीमारी में ये एक फायदेमंद फल है। आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल से जुड़ी सभी नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। ये कहना गलत नहीं होगा कि cranberries किडनी की बीमारी में फ़ायदेमंद फलों में से एक है। हम अपनी वीडियोस में जब भी किडनी के लिए फ़ायदेमंद फलों के बारे में बात करते हैं तो हमेशा cranberries, raspberries और strawberries का जिक्र ज़रूर करते हैं। इन फलों के गुण किडनी डिजीज पेशेंट्स को खासा फ़ायदा पहुंचाते हैं। बात करें cranberries की तो cranberries का सबसे पहला फ़ायदा ये है कि cranberries में strawberries और raspberries की तरह ही antioxidants होते हैं जो किडनी को क्लीन रखने में मदद करते हैं। किडनी जब ठीक से काम नहीं कर पा रही होती तो बहुत तरह के वेस्ट प्रोडक्ट्स इसमें एक्यूमुलेट हो जाते हैं। ऐसे में cranberries के ये antioxidants किडनी को साफ रखने में मदद करते हैं और शरीर से टॉक्सिन्स या वेस्ट को बाहर करते हैं। दूसरा है cranberries में एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपके हार्ट को दुरुस्त कर आपके पूरे स्वास्थ्य को ठीक रखने में मदद करती हैं। किडनी की बीमारी में दिल की बीमारी होना आम बात है। किडनी और दिल इन दोनों की क्रिया से ब्लड हमारे शरीर में सर्कुलेट होता है। इन दोनों की क्रिया आपस में लिंक्ड होने की वजह से इनका स्वास्थ्य भी आपस में लिंक्ड होता है। cranberries की anti inflammatory properties heart disease patients के साथ साथ किडनी के स्वास्थ्य के लिए भी फायदेमंद होती है। इतना ही नहीं, cranberries में एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज होती हैं जो किडनी के रोगी हो या ना हो सभी के लिए फायदेमंद है। अगला है cranberries में विटामिन सी होता है जिससे सूजन में आराम मिलता है। किडनी की बीमारी में सूजन या अर्थराइटिस होना कॉमन है, तो ऐसे में cranberries के सेवन से आपको राहत मिल सकती है। इन्हीं कुछ कारण की वजह से हम आपको क्रैनबेरी के सेवन की सलाह देते हैं। इससे आपका इम्यून सिस्टम मजबूत बनता है और साथ ही आपके ब्लड प्रेशर और शुगर लेवल्स भी कंट्रोल रहते हैं। क्रैनबेरी के सेवन से यूरिन से संबंधित किसी भी डिसऑर्डर का रिस्क कम हो जाता है, तो इस तरह ये किडनी रोगी के लिए बहुत ही फायदेमंद फल है। तो ये थे क्रैनबेरी के सेवन के कुछ फायदे। आपको रोजाना दो से तीन क्रैनबेरी बाकी फलों के साथ खानी चाहिए। अब बात करते हैं आपके पूरे आहार शैली में किस तरह से बदलाव करने हैं। किडनी की बीमारी का सबसे प्रमुख कारण है हाई ब्लड प्रेशर। इसे योग की सहायता से संतुलित किया जा सकता है। ब्लड प्रेशर बढ़ने पर नमक, इमली, अमचूर, लस्सी, चाय, कॉफी, तली भुनी चीजें, गरिष्ठ आहार, अत्यधिक परिश्रम, अधिक मात्रा में कसेले खाद्य पदार्थ, धूप में रहने और चिंता से बचें। काला या सेंधा नमक खाएं, इससे रक्त संचार में अवरोध दूर होता है।
इसी तरह अगर आपका ब्लड शुगर लेवल अधिक बढ़ा हुआ है तो आप इसे संतुलित रखने के लिए भी योग की सहायता लें और अपने भोजन में ज़रूरी बदलाव लाएं। आप अपने लिए इस बीमारी में डॉक्टर की मदद से डाइट चार्ट तैयार करवाएं। डाइट चार्ट को तैयार करते समय कुछ बातों पर विशेष ध्यान दें। किडनी कमज़ोर होने पर ऐसे खाद्य पदार्थ न खाएं जिनमें नमक और फास्फोरस की मात्रा कम हो। पोटेशियम की मात्रा भी नियंत्रित होनी चाहिए। तरल चीज़ें सीमित मात्रा में ही लें, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत कम। उबली सब्जियां खाएं व मिर्च मसालों से परहेज करें। बाहर का भोजन बिल्कुल कम कर दें। Junk food, processed foods avoid करें। मांसाहारी भोजन न करें। आयुर्वेदिक औषधियों के उपचार से इस बीमारी और इससे शरीर पर पड़ने वाले सभी डिसऑर्डर्स को ठीक किया जा सकता है। आप रोजाना जीवन में गाजर, तुरई, टींडे, ककड़ी, तरबूज, अनानास और सेब खाएं, लेकिन डायबिटीज़ है तो गन्ने का रस न पिएं। इन चीज़ों से प्रॉपर यूरिनेशन होता है। मौसमी, संतरा, कीनू, कीवी न खाएं। रात को तांबे के बर्तन में रखा पानी सुबह पिएं। सीरम क्रिएटिनिन और यूरिक एसिड को बढ़ने से रोकने के लिए प्रोटीन युक्त पदार्थ जैसे मांस, सूखे हुए मटर, हरे मटर, फ्रेंच बीन, बैंगन, मसूर, उड़द, चना, बेसन, अरबी, कुल्थी की दाल, राजमा, कांजी व शराब आदि से परहेज करें। नमक, सेंधा नमक, टमाटर, काली मिर्च व नींबू का प्रयोग कम से कम करें। इस रोग में चेरी, अनानास व आलू खाना लाभकारी है। आयुर्वेदिक औषधियां जो पूरी तरह से प्राकृतिक जड़ी बूटियों से बनी हैं, इनमें क्षमता है कि ये खराब हो चुकी किडनी को भी फिर से दमदार बना सकें। एलोपैथिक मेडिसिन की तरह इनके सेवन से आपके शरीर पर किसी तरह का कोई बुरा असर नहीं पड़ता। अगर आप या आपका कोई भी परिजन किडनी की बीमारी से पीड़ित है तो कर्मा आयुर्वेदा में संपर्क करें और पाएं किडनी से जुड़ी हर समस्या का हल। कर्मा आयुर्वेदा का पता और हेल्पलाइन नंबर्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। किसी भी जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट्स की राय ले सकते हैं। आशा है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल या सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। फिलहाल के लिए इतना ही। धन्यवाद।